राम राम किसान भाइयों, स्वागत है चैनल Organic Farmer में। मैं हूं आपका किसान दोस्त nitin kajla। और भाई अभी जो मैं खड़ा हूं, हमारे ये 15023 का प्लॉट है जो जैविक ही चल रहा है। इसमें सरसों थी और ये लेट हुआ था काफ़ी, तो जब हमने सरसों काटी तो सिंगल सिंगल इसमें वो बना हुआ था, एक एक कोया था इसमें। तो अभी ये इतना हो गया है कि इसकी हम थोड़ी थोड़ी पत्ती उतारने का विचार कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि भाई गन्ने की पत्ती अगर हम उतारें तो किस तरह से उतारें, कौन सी पत्ती उतारनी चाहिए, कौन सी पत्ती छोड़नी चाहिए। खेत तो बढ़िया चल रहा है एकदम फर्स्ट क्लास। तो गन्ने की पत्ती का ये कई बार प्रश्न आता है साथियों का कि भाई क्यों उतारनी चाहिए। तो देखो भाई, पहली बात तो ये है कि जब हम गन्ने की पत्ती उतारते हैं तो जो पत्ती छुटने लायक है उस पत्ती को छुटाने की मैं बात कर रहा हूँ। हरी पत्ती या कच्ची पत्ती नहीं उतारनी है, जो जोर से खींचनी पड़े वो नहीं उतारनी है। तो पत्ती उतारने से ये लाभ हो जाता है कि एक तो सबसे मेन चीज़ क्या है कि गन्ना बड़ा हो गया, हम खेत में जाना बंद कर देते हैं। तो जब लेबर एक बार पूरे खेत में घूमेगी तो जो मोटा मोटा कबाड़ है, खरपतवार है, उसको भी निकाल देगी, पत्ती उतर जाएगी। तो पत्ती जहाँ गिरेगी, जाहिर सी बात है हमारे खेत में ही गिरेगी, तो जब पत्ती गिरेगी तो वहाँ पे फिर बाद में खरपतवार नहीं होगा। अगर पत्ती हमारी वैरायटी में अच्छी है, इसमें भी अच्छी पत्ती मुझे दिख रही है, लेकिन इसमें यह है कि दो तीन बार में ये पत्ती उतरेगी। अभी बस यहाँ तक, इस हाइट तक ही पत्ती उतरने लायक हुई है। और उतार मैं इसलिए रहा हूँ क्योंकि एक तो हवा लगेगी, हवा लगते ही गन्ने में मोटाई बढ़ेगी, दूसरी बात प्रकाश लगेगा, प्रकाश लग के शक्कर की मात्रा, क्योंकि हमें तो गुड़ी बनाना है, मील में डालना नहीं है, शक्कर की मात्रा बढ़ेगी। साथ ही साथ जो गन्ने की पत्ती उतर गई उसमें इंटरनोड बोरर, जो पत्ती के अंदर जो कीड़ा होता है वो अंडे देता है, तो पत्ती के अंदर छुपे हुए में ही वो उसमें छेद कर देता है तने में, और ऊपर को उसका फिर पोषण जाना बंद हो जाता है या कम हो जाता है। तो इंटरनोड बोरर से भी हमें मुक्ति मिलती है जहाँ तक कि हम पत्ती उतार दें। साथ ही साथ सबसे बढ़िया बात यह है कि भाई खेत हमारा अच्छा हो जाता है, और एक बार क्लियर हो गया पत्ती उतारने में, फिर खेत में घूमने में भी मन लगता है, थोड़ी घास दब जाती है अगर घास जमी हुई है तो, या खुला खेत है तो उसमें खरपतवार की कमी आती है। तो चलो अब बात करते हैं कि भाई पत्ती कौन सी उतारनी है, कौन सी छोड़नी है और क्यों ऐसा है। तो देखो भाई, जैसे सामने आप ये बंच देख रहे हो, पूरा खूड़ देख लो, तो इसमें आपको दिखेगा कि नीचे के पत्ते पीले पड़ चुके हैं या सूख चुके हैं, इस तरह के हो चुके हैं, और जो है कुछ छोटे पौधे हैं जिनके पत्ते जो हैं अभी हरे हैं। इसमें हमें ये चीज़ का ध्यान रखना है कि नीचे से शुरुआत करेंगे, ऊपर से ना करें, पत्ती नीचे से उतारनी शुरू करें। जो पत्ते आसानी से, ये देख रहे हो ना आप कितने प्यार से आ रहा है, जो जो पत्ते आसानी से उतर जाएं, ये देखो है ना? और अब आप यहाँ पे आ जाओ। ये चार पाँच पत्ते इसके उतरे हैं। अब ये वाला पत्ता आप देखो, ये बिल्कुल चिपका हुआ तने से तो ये नहीं उतारना। इस चीज़ का ध्यान रखना, ये पत्ता नहीं उतारना। जैसे वापस फिर हम दूसरे पेड़ उसमें बताऊँ मैं आपको, ये वाला है, इसको देखो ध्यान से, ये पत्ता सूख गया उतर जाएगा, परला पत्ता उतर जाएगा, ये पत्ता हट गया ये भी उतर जाएगा। लेकिन ये वाला जो पत्ता है, ये देख रहे हो आप, ये मेरे, मैं पूरे ज़ोर लगा रहा हूँ लेकिन ये छुट नहीं रहा। तो कुछ किसान भाई या मजदूर क्या करते हैं, इसको पूरा ऐसे ताकत लगा के छुटा देते हैं, तो वो गलत है। वो पत्ता जो था अभी पौधे से चिपक रहा था, पत्ता बिल्कुल हरा था और वो आगे भी पौधे को भोजन देने वाला था, तो उस पत्ते को नहीं छुटाना है बिल्कुल भी। जो सूख गया पत्ता जैसे, उसको आप छुटा सकते हो। अब देखो जैसे ये मैं छुटा रहा हूँ, यहाँ खूब कबाड़ धबाड़ हो रहा था, तो अब जब ये सूखे हुए पत्ते निकलेंगे इसमें से, बंच में से, तो पौधे में हवा लगेगी। हवा लगेगी तो पौधा जो है सांस सी लेगा, एक तरह से मैं कहूँ आम ग्रामीण भाषा में सांस आएगी। कीड़ा जो यहाँ इस कबाड़ में कीड़ा वीड़ा कोई पैदा होता वो नहीं होने का। जहाँ तक के पत्ते छुटने लायक हैं वो हम इस तरह से छुटा देंगे। इसको भी छुटाओ, इसको भी छुटाओ, ये हो गया, इसको छोड़ दो, इसका ये वाला छुटाओ। ये जैसा कोई जो मर जाते हैं इसको खींच दो। जब इन्हें हम कर देंगे, ये वाला है जैसे ये ये है जिंदा लेकिन ये कोई फ़ायदा नहीं है इसका, इसको खींच के वापस निकाल दो। ये सब पत्ते छूटने वाले पत्ते हम छुटाएंगे और जड़ साफ होगी, जो कोई थोड़ी बहुत घास थी वो साफ होगी। और देखो ये जो कचरा है ये बीच में हमने गिरा दिया, तो यहाँ पे जो है अब खरपतवार कम जमेगी। ऐसे ही जब पूरे खूड़ का कचरा गिरता चला जाएगा तो ये जो है बढ़िया खेत क्लियर हो जाएगा हमारा। इसको भी छुटाओ। तो जैसे मैं आपको बता रहा था, जो इंटरनोड बोरर की जो इल्ली है वो अंडे देती है यहाँ, यहाँ से वो रिस के नीचे जाता है और पोरी में डंक मारता है। तो जब ये पत्ता नहीं होगा तो कम से कम ये मानो पाँच छः पोरी तक तो इंटरनोड बोरर का प्रकोप से हमें मुक्ति मिल जाएगी। ये सारे पत्ते। तो ये लो भाई साथियों, मैंने कुछ पौधों के पत्ते उतार दिए हैं, कुछ बंचेस के, और देखो कितना साफ खेत लग रहा है, एकदम बढ़िया। और गन्ना भी अब हवा लेगा, मोटाई भी लेगा, आपको दिखाऊंगा कुछ दिनों बाद जैसे ही पूरे खेत की पत्ती उतर जाएगी। तो अब इधर देखो आप, हैं, कितनी घास फूस कबाड़ा कचरा हो रखा है, हवा नहीं लगेगी। और इस तरफ की अगर हम बात करें तो ये बिल्कुल क्लियर हो गया। खरपतवार भी कम होंगे क्योंकि बीच में कबाड़, इसका कचरा बीच में आ जाएगा और बढ़िया इसका लाभ हमें मिलेगा। तो एक तो गन्ने को हवा लगेगी, सूरज का प्रकाश अच्छा मिलेगा, साथ ही साथ जो कीड़े हैं कीड़ों का प्रकोप कम होगा। तो इस वजह से हम गन्ने की पत्ती उतारते हैं और बहुत बढ़िया ये खरपतवार भी कम करेगा। तो साथियों अगर आप कर सकते हैं, करा सकते हैं तो गन्ने की पत्ती जैसे मैंने बताई, जो पत्ती छूट सकती है केवल वही पत्ती आपको उतारनी है। जो पत्ती खींचनी पड़े, ज़बरदस्ती से छुटानी पड़े, उसको नहीं उतारना, उसको फिर सेकंड राउंड में उतार देंगे। तो भैया ये कुछ क्लम्प के पत्ते मैंने सात आठ दिन पहले उतार दिए थे, तो मैं इधर आया घूमते हुए, तो मैंने कहा आप लोगों को दिखाऊं। तो इनकी मोटाई भी उतनी ही थी जितनी आपने वीडियो के पिछले भाग में देखी, लेकिन अब इनकी मोटाई बहुत बढ़िया हो गई है। कलर बहुत अच्छा आ गया, थोड़ा ब्लैकिश कलर आ गया है और ठीक है, मतलब ढाई तीन इंच की मोटाई इसकी आ रही है। कोई कोई प्लांट काफ़ी मोटा भी है और स्वस्थ है। सबसे अच्छी बात है कि पौधा बिल्कुल बढ़िया मस्त एकदम स्वस्थ है। तो मोटाई भी ठीक है, टिलरिंग भी ठीक है, मजबूत पौधे आ रहे हैं। कुल मिला के ये वैरायटी थोड़ी प्रॉमिसिंग मुझे लग रही है कि हाँ भाई हमारे यहाँ कम से कम jaivik kheti में ये अच्छी चल पाएगी, बशर्ते कि इसको हम समय से बुआई कर दें। अब जैसे हमने ये पत्ती उतारी है, ये पौधे कुछ मजबूत हो गए, कुछ और इसी तरह के छांट के कुंटल दो कुंटल बीज इसमें से मैं निकालूंगा। और अब जो हम खेत की तैयारी कर रहे हैं, कल हैरो चलाई है जिसमें, उसे भी दिखाऊंगा आप लोगों को, तो उसमें इसकी बुआई करेंगे और देखते हैं कि भाई पंद्रह बीस अगस्त में अगर हम बो पाते हैं, बीस अगस्त पच्चीस अगस्त तक मौसम ने साथ दिया तो फिर कैसा इसका उत्पादन, कैसी टिलरिंग, कैसी हाइट आती है। तो आशा करता हूँ भाई ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। गन्ना वाकई में खूब अच्छा लग रहा मुझे, प्रॉमिसिंग है। और जैसे हम सी ओ जे अट्ठासी के ऊपर काम कर रहे हैं, इसके ऊपर भी काम करेंगे और इसे अच्छी पैदा लेने के लिए कोशिश करेंगे क्योंकि ये अगेती किस्म है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा किसान साथियों तक भेजिए। अगली वीडियो में फिर से जुड़ता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।